आज की हमारी मूवी है Conjuring the devil made me do it. ये कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित है। फिल्म की कहानी 18 जुलाई 1981 से शुरू होती है, जहां हम वॉरेन को देखते हैं जो एक डेविड ग्लैडजल नाम के आठ साल के बच्चे का एग्जॉर्सिज्म डॉक्यूमेंट करने आए थे, जिसे फादर गॉर्डन भी करने वाले थे। यहाँ डेविड के पिता, उसकी बहन डेबी ग्लैडजल और उसका बॉयफ्रेंड आर्ने जॉनसन भी मौजूद था। आर्ने डेविड को काफ़ी पसंद करता था। फिर डेविड जब अपने रूम में जाता है तो उसे डोर पे नॉक सुनाई देता है और वो डर के बाथरूम में छिप जाता है। तो उसे एक हाथ दिखाई देता है, फिर शावर में ब्लड आने लगता है और वो चिल्लाता है। तब सारे लोग दौड़ के उसके रूम में आते हैं, मगर तब तक वो पोजेस हो चुका था। फिर डेविड अपने डैड पर अटैक कर देता है और वॉल पे स्क्रैच करता है। तब तक फादर गॉर्डन आ चुके थे और वो वॉरेन के साथ मिलकर एग्जॉर्सिज्म शुरू कर देते हैं। फिर डेविड वायलेंट हो जाता है और वॉरेन जब उसे टच करती है तो उसे अजीब से विजन दिखाई देते हैं। डेविड बोलता है वो एड के दिल की धड़कन रोक देगा, तो एरन उसे पकड़ लेता है और वो डिमोन से बोलता है वो डेविड को छोड़ के उसे पोजेस कर ले। फिर डेविड ठीक हो जाता है, आर्ने पोजेस हो जाता है और इसके बाद एड को हार्ट अटैक आ जाता है और वो हॉस्पिटलाइज हो जाता है। इसके बाद हम आर्ने और डेबी को देखते हैं जो ब्रूनो नाम के एक आदमी के यहाँ काम करते हैं और रहते थे। आर्ने को हमेशा सुपर नेचुरल फील होता था, जैसे कोई औरत उस पर अटैक कर रही हो। एक दिन आर्ने पेड़ काट रहा था तो उसे एक औरत दिखाई देती है, उसके हाथ से मशीन छूट के गिर के स्टार्ट हो जाती है। उसे कुछ ठीक नहीं लगता तो वो घर चला जाता है, जहां ब्रूनो उसे अपने साथ ड्रिंक करने को कहता है। फिर ब्रूनो डेबी के साथ डांस कर रहा होता है तो उसे एक विजन दिखाई देता है, जहां आर्ने को एक डिमॉन दिखाई देता है और उसे लगता है वो डेबी को मार देगा, इसलिए वो ब्रूनो को मार देता है। और यहाँ एड को होश आ जाता है तो वो लॉरेन को बताता है डिमॉन अब आर्ने के अंदर है। तो वो पुलिस को फ़ोन करके बताती है, मगर तब तक देर हो चुकी थी। आर्ने खून से लथपथ रोड पर चल रहा था तो उसे एक पुलिस वाला मिल जाता है। फिर वॉरेंस आर्ने से मिलने जेल में आते हैं, मगर उस टाइम वो पोजेस नहीं था। फिर वॉरेन लॉयर से मिलता है और उसे कोर्ट में पोजेस होने वाली बात बोलने को करता है, मगर लॉयर मना कर देते क्योंकि कोर्ट ऐसी बातों पे यकीन नहीं करती। इसलिए वो लॉयर को अपने घर बुलाता है ताकि वो उसे एनाबेल से मिला सके, जिससे उसे डेविल पे भरोसा हो। फिर 19 सितंबर 1981 को कोर्ट में आर्ने की हेयरिंग होती है। वहाँ लॉयर बोलती है कि आर्ने निर्दोष है क्योंकि उसने खून पोजेस होने की वजह से किया, मगर कोर्ट ये बात नहीं मानती। फिर वॉरेंस एग्जॉर्सिज्म के टेप को दोबारा सुनते हैं और यहाँ कहानी फ्लैशबैक में आती है, जब डेविड, डेवी और आर्ने एक घर में शिफ्ट हुए थे। वहाँ डेविड एक बेड पे खेलता है जिसमें से एक हाथ उसे अंदर खींचने की कोशिश करता है, मगर वो बच जाता है, मगर वहाँ का फ्लोर ख़राब हो जाता है। फिर प्रेजेंट में वॉरेन इस फ्लोर को देखते हैं और कहते हैं ये वाटर की वजह से ख़राब नहीं हुआ। फिर लॉरेन एक बेसमेंट में जाती है जहाँ उसे एक विच टोटेम दिखाई देता है। वो समझ जाती है यहाँ डेमोन को कुछ करके बुलाया गया, उसी ने आर्ने के हाथों कत्ल किया और उस डेमोन को कोई और कंट्रोल कर रहा है। फिर फादर गॉर्डन वॉरेंस को एक फादर कैस्टर से मिलने को कहते हैं, तो वॉरेंस उनसे मिल के उन्हें टोटन की फ़ोटो दिखाते हैं। तो फादर उन्हें अपने घर के बेसमेंट में ले जाते हैं और बताते हैं मैंने नौ साल इन चीज़ों पर पढ़ाई की है। तो उन्हें वहाँ पता लगता है कल्ट के लोग सेटल की पूजा ब्लड सेक्रीफाइस करके करते थे।
जब रैम कल्ट के लोग पर ट्रायल हुए थे तो जज की वाइफ प्रेग्नेंट थी और ट्रायल के बाद उसका बच्चा छः वीक अर्ली पैदा हुआ था, जिसका दिल बॉडी से बाहर था और उसकी वाइफ ने रेल ट्रैक पे जाके आत्महत्या कर ली थी। आगे हमें दिखाई देता है एक अकल्ट लेडी आर्ने के पिक के साथ कुछ करती है, जिससे जेल में उस पर एक डिमोन अटैक करता है। फिर वॉरेंस एक डिटेक्टिव से मिलते हैं जो उन्हें बताता है दो कॉलेज गर्ल्स कैटी और जेसिका अचानक से गायब हुए थे। कुछ दिन बाद कैटी की लाश मिली थी जिसमें 22 बार स्टैम्प किया था, मगर जेसिका का कुछ पता नहीं लगा और इसी दौरान पुलिस को जेसिका के घर में ऐसा ही विच टोटेम मिला था। अगले सीन में डिटेक्टिव वॉरेंस को उसी जगह ले जाते हैं जहां कैटी की बॉडी मिली थी। लॉरेन अपनी पावर से वह पता करती है वहां क्या हुआ था। वो देखती है जेसिका और कैटी यहाँ थे और जेसिका पोजेस होकर कैटी को 22 बार स्टैम्प करके मार देती है। लॉरेन जैसा देखती है वैसा ही एक्शन करती है। वो भाग कर एक क्लिफ पर जाती है और वहाँ एक हाथ उसे नीचे खींचता है, मगर एड उसे बचा लेता है और लॉरेन बोलती है जेसिका की बॉडी यही होगी। फिर सर्च टीम को वहाँ एक बॉडी मिलती है, मगर ये कंफर्म नहीं होता वो किसकी है। फिर डेबी एड को फ़ोन कर बताती है आर्ने अब खुद को मारने की कोशिश कर रहा है, तो एड एक फादर की मदद मांगने को बोलता है। वो फादर आर्ने को एक हॉली वाटर देता है जिसका गोला बना के आर्ने उसके अंदर बैठ जाता है। दूसरी तरफ लॉरेन का कहना था कि इस कल्ट को तोड़ा जा सकता है। मूवी के स्टार्ट में उसे एक विजन आता है जब वो डेविड का एग्जॉर्सिज्म कर रही थी। फिर वो एक मॉब में जाते हैं जहां जेन की डेड बॉडी मिलती है, डेटेड 21 अक्टूबर 1981। फिर लॉरेन उस बॉडी का हाथ पकड़ती है तो उसे एक विजन आता है, वो एक टनल में है जहां एक औरत ब्लैक मैजिक कर रही है और यहाँ प्रेजेंट में आर्ने खुद को मारने की कोशिश करता है उस हॉली वाटर को तोड़ के। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जैसा एक्शन वो औरत कर रही है वैसा ही एक्शन आर्ने कर रहा है। फिर लॉरेन चिल्लाती है और ये प्रक्रिया भंग हो जाती है और आर्ने बच जाता है। फिर लॉरेन उस औरत को फेस करती है तो वो औरत रियल में एक मरे आदमी को भेजकर लॉरेन पर अटैक कराती है, मगर एड उसे बचा लेता है। अगले सीन में वॉरेंस डेबी के पास जाते हैं। वहाँ उन्हें एक बुक मिलती है जिसमें लिखा था कर्ज को पूरा करने के लिए एक मर्डर और एक सुसाइड करना होता है। वही आर्ने कर रहा था, एक मर्डर कर चुका है, अब एक सुसाइड। उसमें लिखा था इसे रोकने के लिए उन्हें उस टेबल को तोड़ना होगा जिसपे वो औरत सब कर रही थी। तो लॉरेन बोलती है वो एक टनल में है। फिर अचानक से एड बेहोश हो जाता है, उसकी आंखें खुलती है तो उसके सामने वही एक औरत खड़ी होती है। फिर वही मॉब वाला आदमी उस पर अटैक करता है। जैसे ही एड मारने वाला होता है वो होश में आ जाता है। फिर लॉरेन देखती है उस रूम में मुरझाए फ्लावर रखे जिसके अंदर वही विच टोटन था। अब उस औरत का अगला शिकार एड था। फिर लॉरेन फौरन उस बुक को आगे ट्रांसलेट करने के लिए फादर कैस्टर के पास जाती है। आर्ने डेबी के पास जाती है फादर न्यूमन के साथ कि शायद आज वो औरत आर्ने को मार देगी। और यहाँ एड उस औरत को लोकेट करने की कोशिश करते हैं और उन्हें पता लगता है वो किसी लेक के पास है। फिर एड को याद आता है इसी एरिया में फादर कैस्टनर का घर है और वो कास्टनर के घर निकल पड़ते हैं। यहाँ लॉरेन कास्टनर के घर पहुंच चुकी है और उन्हें बताती है उसके हस्बैंड की जान खतरे में है। तो फादर उसे बताते हैं इस कर्ज को पूरा होने के लिए तीन विक्टिम चाहिए, a child, a lover, a man of God. Jessica और कैटी चाइल्ड थे, आर्ने लवर और Ed man of God. Arne और एड के मरते ही कर्ज पूरा हो जाएगा। फिर फादर लॉरेन को बेसमेंट में ले जाते हैं और यहाँ एक ट्विस्ट आता है। हमें पता लगता है फादर की बीवी ने एक बेबी गर्ल को जन्म दिया था, मगर चाइल्ड बर्थ की वजह से वो मर गई थी, इसलिए फादर ने अपनी बेटी को चर्च से बचा रखा था। वो इसी बेसमेंट में बड़ी हुई। इसला को अकल्ट स्टडी में रुचि आ गई और धीरे धीरे वो सैटनिस्ट बन गई। इससे पता लगता है कि वो औरत कोई और नहीं, फादर की ही बेटी थी। फादर ने ये बात इसलिए छिपाई क्योंकि वो अपनी बेटी से मिलना चाहते थे और वो बताते हैं वो नीचे टनल को एक्सप्लोर करती थी तो शायद उसकी टेबल वहीं हो। इसला वहाँ आ जाती है तो लॉरेन भाग के नीचे टनल में जाती है और यहाँ इसला अपने फादर को मार देती है। फिर लॉरेन के पीछे जाती है। यहाँ नीचे लॉरेन को विजन आता है, वो खुद पर ही अटैक कर रही है। फिर वो टेबल के पास पहुँच जाती है, मगर वो टेबल काफ़ी भारी था तो लॉरेन कुछ नहीं कर पाती और इसला उसके पीछे आ जाती है। और तभी एड फादर के घर पहुंच जाते हैं और उन्हें लॉरेन के चीखने की आवाज़ सुनाई देती है। तो वो एक लॉक को तोड़ के टनल में जाते हैं जहां उन्हें लॉरेन दिखाई देती है, मगर वो लॉरेन नहीं इसला थी जो उन्हें पोजेस कर लेती है और एड लॉरेन पर ही अटैक कर देते हैं। यहाँ इसला अपना काम शुरू करती है और जेल में आर्ने पोजेस हो जाता है और वहाँ कुछ अजीब घटनाएं होती हैं। आर्ने हवा में उड़ने लगता है। यहाँ एड लॉरेन को मारने वाला होता है तो लॉरेन उसे याद दिलाती कैसे वो लोग मिले थे और उन्हें प्यार हो गया था। इसे याद करते ही एड होश में आ जाते हैं और उसी हैमर से उस टेबल को तोड़ देते हैं जिस पे ये प्रक्रिया हो रही थी। टेबल टूटते ही आर्ने होश में आ जाता है। फाइनली इसला वॉरेंस के सामने आती है और मरने लगती है क्योंकि उसने सैटन से अपने सोल की डील की थी और वो कर्ज पूरा नहीं कर पाई। उसे अपने जैसी ही एक डिमोन दिखाई देती है जो उसे मार देती है और सब कंट्रोल में आ जाता है। इस घर से बाहर निकलने के बाद एड के हार्ट में पेन होता है, मगर लॉरेन उसे एक दवा देती है और वो ठीक हो जाता है। और फिर कोर्ट में आर्ने को पाँच साल की जेल होती है। वो जेल में ही डेबी से शादी कर लेता है। फिर वो जेल से निकल जाता है और साथ रहने लगता है। ये true story यहीं पे ख़त्म हुई। ओके गाइस, वीडियो कैसी लगी comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मुलाकात होगी, तब तक कीप स्माइलिंग, बी हैप्पी।